हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? Welcome to the channel. तो आई होप कि आप सब लोग बहुत अच्छे से होंगे। तो आज है रक्षाबंधन, तो आप सबको हैप्पी रक्षाबंधन। आज बुधवार है, मतलब वीक डे है, तो यहाँ पे रक्षाबंधन की छुट्टी वगैरह होती नहीं है स्कूल में, स्कूल में ऑफिसेज में। तो ऑफिस में तो मे बी इंडिया में भी शायद छुट्टी नहीं रहती सबको, बट स्कूल्स तो सबकी छुट्टी रहती है रक्षाबंधन के दिन। तो बट यहाँ पे स्कूल भी चालू था, जैसे कि आपने देखा मैंने ईशान को सुबह स्कूल ड्रॉप किया। हो रहा है लंच का टाइम, तो चलते हैं किचन में और बनाते हैं लंच। तो आज रक्षाबंधन है तो कुछ स्पेशल ही बनेगा और मैं एक स्वीट की भी रेसिपी आप लोगों से शेयर करूंगी। I hope कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आएगी, और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर देना, और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो बस मैं आप लोगों को आज का अपना आउटफिट दिखा रही थी और मैं अब आ गई हूँ किचन में। तो चलिए अपना लंच बनाना स्टार्ट करते हैं। और इस समय जब मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ तो मुझे सर्दी हुई है, तो मेरी आवाज़ आप लोगों को थोड़ी सी डिफरेंट आ रही होगी। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले मैंने रात को जो है दाल और चना जो है उसको भिगा के रख दिया था। तो यहाँ पे मैंने चना जो है उसको ले लिया है, उसको अच्छे से दो तीन पानी से वॉश कर ले रही हूँ और चना जो है उसको मैं रख दूँगी बॉईल होने के लिए। तो चने को बॉईल करने के लिए मैंने इसमें थोड़ा सा डाला है खड़े गरम मसाले, तेज़ पत्ता, दालचीनी, लौंग, बड़ी इलायची और इसमें मैंने डाल दिया है थोड़ा सा नमक। और इसके अंदर हम लोग बिल्कुल चुटकी भर डालेंगे बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा डालने से ना चने जो है बहुत सॉफ्ट बॉईल होंगे। और चना रख दिया मैंने बॉईल होने के लिए। और यहाँ पे मैं जो है भटूरे बनाने के लिए आटा जो है लगा रही हूँ। तो भटूरे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो कप के करीब मैदा लिया है, उसमें मैंने दो चम्मच जो है सूजी डाल दे रही हूँ। एक चम्मच मैंने यहाँ पे शुगर डाला है, थोड़ा सा सॉल्ट और थोड़ा सा इसमें मैं बेकिंग सोडा डाल रही हूँ। दो चम्मच जो है मैंने ऑयल डाल दिया है, सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है। और इसमें आधा कप के करीब मैं जो है दही डाल रही हूँ। सबको अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ और थोड़ा थोड़ा सा जो है इसमें पानी डाल के मैं भटूरों के लिए सॉफ्ट सा जो है डो लगा के तैयार करूँगी। तो भटूरों के लिए यहाँ पे आटा जो है रेडी है, इसको मैं रख दूँगी दो घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए और तब तक मैं अपनी बाकी की चीज़ें जो है बना के रेडी कर लूँगी। तो अब यहाँ पे मैं जो है मिठाई बना रही हूँ, उसके लिए मैंने दो कप के करीब जो है मिल्क पाउडर लिया है और उसमें मैंने डेढ़ कप के करीब जो है दूध डाला है।
और मैंने जो पैन है ना उसको गैस पे नहीं रखा है। हम लोगों को पहले जो है दूध और मिल्क पाउडर जो है उसको अच्छे से चला के मिला लेना है, पूरा गुठलियाँ ख़त्म कर लेनी है। उसके बाद हम लोगों को गैस पे रखना है पैन। और मैंने इसमें जो है डेढ़ चम्मच के करीब जो है घी डाला है और सबको हम लोगों को पका लेना है। तो मिल्क पाउडर और दूध का जो ये मिक्सचर है इसको मैं कंटिन्यूअस चला रही हूँ। चलाते हुए मैंने दो से तीन मिनट तक पका लिया है इसको और ये थोड़ा सा गाढ़ा होना स्टार्ट हुआ है। तो मैंने यहाँ पे एक बड़ा चम्मच जो है इसमें नींबू का रस डाल दिया है। तो मैं यहाँ पे बना रही हूँ कलाकंद। तो कलाकंद कैसे दानेदार होता है वो टेक्सचर लाने के लिए ही मैंने इसमें नींबू का रस डाला है। नींबू का रस डालने से क्या होता है कि दूध जो है उसमें सॉलिड्स फॉर्म हो जाते हैं और बहुत अच्छा सा टेक्सचर जो है हम लोगों को मिलती है मिठाई में।
तो ये मिठाई जो है बनाना बहुत ही आसान है, बहुत कम सामान में बहुत जल्दी बन के तैयार होती है। बस इसमें यही है कि हाथ की मेहनत बहुत लग जाती है, आपको कंटिन्यूअसली इसमें चलाना पड़ता है।
तो यहाँ पे मैंने इसमें एक कप के करीब जो है शुगर डाल दिया है और थोड़ा सा इसमें मैं इलायची पाउडर डाल दे रही हूँ। और जैसे ही मैंने इसमें शुगर डाला है, शुगर मेल्ट हो गई है और ये सारा जो मिक्सचर है पूरा एकदम लिक्विड ही हो गया है। बट हम लोगों को इसको चलाते रहना है कंटिन्यूअसली यहाँ से। तो धीरे धीरे आप देखेंगे कि सारा मिक्सचर जो है फिर से गाढ़ा होना स्टार्ट हो जाएगा। और यहाँ पे आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, बिल्कुल कलाकंद जैसा हो गया है। तो इस पॉइंट पे जब ये पैन को छोड़ने लगा था तो मैंने इसमें थोड़ा सा घी डाल दिया है और घी डाल के फिर मैं यहाँ पे इसको कंटिन्यूअस चला रही हूँ और ये अब ऑलमोस्ट हो गया है। तो बस यहाँ पे ये मिठाई जो है बन के रेडी हो गई है। इसको मैं कंटिन्यूअस चला रही हूँ, गैस मैंने बंद कर दिया है। और यहाँ पे मैंने एक कंटेनर ले लिया है, उसको मैंने घी से पहले ही ग्रीस कर लिया था और इसमें हम लोग इसको सेट करेंगे ये मिठाई को। तो स्क्वायर शेप देने के लिए इसको यहाँ पे मैंने एल्युमिनियम फॉइल लगा दिया है ताकि ये स्प्रेड ना हो और ऊपर से मैं यहाँ पे बादाम से गार्निश कर दे रही हूँ। आप अपने पसंद के ड्राई फ्रूट से इसको गार्निश कर सकते हैं और इसको हम लोग रख देंगे दो से तीन घंटे के लिए सेट होने के लिए। तो अब मैं जो है छोले बनाने की तैयारी कर रही हूँ और यहाँ पे आप देखिए चने जो है बहुत अच्छे से बॉईल हो गए हैं। इसमें मैंने जो खड़े मसाले डाले थे उनको निकाल ले रही हूँ क्योंकि इनका जो है टेस्ट वगैरह सब इसमें आ गया है। बस ये मुँह में ना आए खाते वक्त, इसलिए उनको निकाल के रख दिया है मैंने। तो मसाले के लिए यहाँ पे मैंने ले लिया है जिंजर, गार्लिक, ग्रीन चिली और ऑनियन। इनका मैं एक पेस्ट बना के तैयार करूँगी। और यहाँ पे मैंने दो टमाटर लिया है और इसमें मैं जो बॉइल्ड चना है उसको थोड़ा सा मिक्स कर रही हूँ और इसका भी एक पेस्ट बना रही हूँ। तो अब छोले बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई ले ली है, उसमें मैंने मस्टर्ड ऑयल डाला है और उसमें थोड़ा सा जीरा डाल दिया है और ऑनियन का जो पेस्ट है उसको डाल के हम लोग को अच्छे से फ्राई करना है इसको। तो ऑनियन अच्छे से फ्राई होने के बाद यहाँ पे मैंने टमाटो पेस्ट जो बनाया था उसको डाल दे रही हूँ और साथ ही मैं डाल दे रही हूँ सारे मसाले। तो मैंने यहाँ पे डाल दिया है नमक, हल्दी, रेड चिली पाउडर, गरम मसाला और यहाँ पे मैं एवरेस्ट का छोले मसाला जो है वो डाल दे रही हूँ। सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसके अंदर मैं थोड़ा सा अमचूर पाउडर डाल रही हूँ और थोड़ी सी कसूरी मेथी जो है उसको हाथों से क्रश करके डाल दे रही हूँ।
सबको अच्छे से हम लोगों को फ्राई कर लेना है। किसी भी रेसिपी में सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि आप मसाले को अच्छे से फ्राई करें। अच्छे से मसाला भुन जाता है तो कोई भी रेसिपी जो है अच्छी बनती है। तो मसाला जब अच्छे से भुन गया है तो मैंने जो चने यहाँ पे बॉईल करके रखे थे उनको मैं पानी के साथ ही डाल दूँगी। ये वही पानी है जिसमें इनको मैंने बॉईल किया था और पानी थोड़ा सा कम लग रहा है तो मैं कंसिस्टेंसी जो है इसकी एडजस्ट करूँगी। थोड़ा सा इसमें मैंने पानी और डाला है और इसको हम लोग ढक के थोड़ा और टाइम कुक कर लेंगे। और साइड में जो है मैंने चावल भी रख दिए थे कुक होने के लिए, क्योंकि छोलों के साथ चावल तो चाहिए ही रहता है। मुझे पर्सनली छोले चावल बहुत पसंद है खाना। तो छोले यहाँ पे बन के रेडी हैं। अब मैं इसमें तड़का लगाऊंगी। तो तड़का लगाना ऑप्शनल है, आप चाहें तो तड़का लगाएं, नहीं ना चाहें तो ना लगाएं, बट तड़का लगाने से थोड़ा सा एक्स्ट्रा टेस्ट बढ़ जाता है छोलों का। तो तड़के के लिए मैंने यहाँ पे घी लिया है, उसमें मैं जिंजर डाल दे रही हूँ कट करके और ग्रीन चिलीज़ बस, और थोड़ा सा रेड चिली पाउडर डाल दे रही हूँ एक्स्ट्रा कलर के लिए। तो अब मैं बना रही हूँ दही वड़े, जिसके लिए दाल मैंने रात को ही भिगो के रख दी थी। और यहाँ पे मैंने लिया है एक कप मूंग की दाल और एक कप के करीब जो है उड़द की दाल। तो दोनों को मैं साथ में ही पीस रही हूँ। इसमें थोड़ा सा जिंजर और थोड़ी सी ग्रीन चिली डाल दी है और सबका मैं पेस्ट बना ले रही हूँ। तो दाल को पीसने के बाद इसको अब हम लोगों को फेंटना है पूरे आठ से दस मिनट तक, जब तक ये फ्लफ़ी नहीं हो जाती। तो आप इसको हाथ से भी कर सकते हो, बट मैंने यहाँ पे शॉर्टकट लिया है। मेरे पास ये इलेक्ट्रिक बीटर है तो मैं इससे जो है इसको दाल को फेंट ले रही हूँ, इससे थोड़ा जल्दी हो जाता है और हाथ भी दर्द नहीं होते हैं। तो दाल को अच्छे से फेंटने के बाद यहाँ पे मैं इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग जो है नमक डाल दे रही हूँ। और दाल को आप पानी में ऐसे डाल के चेक कर सकते हैं कि वो फ्लफ़ी हुई है कि नहीं। तो बस अब वड़े जो है उनको फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे कढ़ाई में तेल डाल दिया है। तेल जब मीडियम हॉट हो गया है तो मैं यहाँ पे वड़े जो है फ्राई कर रही हूँ। तो वड़ों को हम लोगों को गोल्डन होने तक जो है फ्राई करना है। तो सारे वड़े मैंने फ्राई कर लिया है और यहाँ पे मैंने वार्म वाटर लिया है, उसमें मैं थोड़ी सी हींग और थोड़ा सा नमक डाल दे रही हूँ और सारे वड़े इसमें डाल के हम लोगों को सोक करके रख देना है दस से पंद्रह मिनट के लिए। तो थोड़े से वड़े जो है यहाँ पे मैंने बचा लिया है बाद के लिए। और यहाँ पे मैं ले रही हूँ दही, तो ये घर की बनी हुई दही है। दही में मैं डाल दे रही हूँ दो से तीन चम्मच तक शुगर और थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट और सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो बस अब मैं दही वड़े जो है उनको प्लेट में लगा रही हूँ। तो जो वड़े हैं उनमें से पानी जो है मैंने जेंटली स्क्वीज़ आउट कर लिया है। तो यहाँ पे वड़ों पे मैंने डाल दिया है दही, तो दही आप कम ज़्यादा डाल सकते हो। ग्रीन चटनी डाल दिया है, खट्टी मीठी इमली की चटनी डाल दे रही हूँ। उसके ऊपर मैंने डाल दिया है रेड चिली पाउडर और भुना हुआ जीरा पाउडर। तो यहाँ पे हम लोग का दही वड़ा जो है वो रेडी है। और बस अब लास्ट में मैं यहाँ पे भटूरे जो है उनको भी तल ले रही हूँ।
तो रक्षाबंधन स्पेशल थाली जो है यहाँ पे रेडी है, छोले, चावल, भटूरे, दही वड़े। तो अब हम लोग अपना लंच करेंगे। तो यहाँ पे फाइनली ईशान जो है स्कूल से आ गया है, इसको मैं बस स्टॉप तक लेने गई थी। तो इसको घर ले जाके बस शावर वगैरह दे के थोड़ा सा कुछ खिला के उसके बाद हम लोग जो है सेलिब्रेट करेंगे अपना रक्षाबंधन। तो ईशान और उसके डैडी के लिए जो है इंडिया से राखी आई है और मैंने मेरे भाइयों को ऑनलाइन राखी सेंड कर दी है। तो मैं यहाँ पे अपने बेटे को ही राखी बाँध देती हूँ जो उसके लिए इंडिया से आती है और सेलिब्रेट कर लेती हूँ रक्षाबंधन। तो यहाँ फॉरेन लैंड में रह के बस ऐसे ही रक्षाबंधन हम लोगों का सेलिब्रेशन होता है ऑनलाइन या और कोई भी त्यौहार होता है तो हम लोगों को खुद से ही अंदर से फीलिंग लानी पड़ती है, खुद को मोटिवेट करना पड़ता है कि नहीं अपना त्यौहार है, हम लोगों को सेलिब्रेट करना है। अदरवाइज़ आप लोगों को यहाँ पे बिल्कुल भी फीलिंग नहीं आएगी, बाहर आप देखोगे तो कुछ नहीं पता चलेगा कि आज रक्षाबंधन है, होली है या दिवाली है, कुछ मालूम नहीं पड़ता है। तो बस घर के अंदर ही आप नए कपड़े पहन लो, कुछ खाने में अच्छा अच्छा बना लो, मिठाइयाँ बना लो, तो फिर लगता है कि हाँ अपना त्यौहार है कुछ। और मैं सारे त्यौहार पे ट्राई करती हूँ कि कुछ ना कुछ मैं स्पेशल करूँ ताकि बच्चे को भी पता चले कि अपना त्यौहार है और हम लोगों को भी अच्छा लगता है अपना त्यौहार सेलिब्रेट करना। तो बस यहाँ पे मैंने राखी बांध दी है ईशान को और उसको गिफ्ट भी मिल गया है उसका और बहुत खुश हो गया है वो। तो हस्बैंड यहाँ पे अपने हाथ से ही अपनी राखी जो है बाँध ले रहे हैं। तो ऐसा ही कुछ रहा हम लोगों का रक्षाबंधन सेलिब्रेशन। तो जो भी मैंने सेलिब्रेट किया आप लोगों के साथ शेयर किया वीडियो के थ्रू। आई होप कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।